नमस्कार दोस्तों, मैं आपका होस्ट एंड दोस्त आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं और एक नई वीडियो में। माय डियर फ्रेंड्स, क्या आप भी अपने पैन कार्ड aadhaar card पर इंस्टेंटली loan लेना चाहते हैं, बट आपको कोई भी ऐसी एप्लीकेशन नहीं मिल रही है जो कि आपके पैन कार्ड aadhaar card पर आसानी से आपको loan प्रदान करा दे। गाइस, इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी ही एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूं जो कि विदाउट किसी सिबिल स्कोर के, विदाउट किसी इनकम प्रूफ के आपको आसानी से loan देने का दावा करती है। आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को आप कंप्लीट देखिएगा, कहीं से भी वीडियो को आप स्किप ना करें। यदि आप वीडियो को स्किप कर देते हैं तो आपको प्रॉपर जानकारी नहीं मिल पाएगी। गाइज, एक बात और मैं आप लोगों से कहना चाहूँगा, देखिए मैं कोई आपका वित्तीय सलाहकार नहीं हूँ, मैं आपको डिटेल में जानकारी दे दूंगा क्या ये आपके लिए बेहतर है या नहीं होगी, ये आपको डिसीजन लेना है। मैं आपको दोनों बातें बताऊंगा, क्या एप्लीकेशन की बुरी बातें मुझे लगी, क्या एप्लीकेशन की अच्छी बातें मुझे लगी। अब आप खुद ब खुद ही डिसीजन लीजिए क्या ये आपके लिए बेहतर होगी। देखिए गाइज, मैं आपको क्लियर कट जानकारी देता हूँ, मैं आपको स्पष्ट रूप से क्लियर बता देता हूँ क्या सच्चाई है इसकी। देखिए दोस्तों, हम एकदम क्वालिटी देते हैं videos में, किसी प्रकार का आप लोगों को हमारी वीडियो में इशू नज़र नहीं आएगा, इसीलिए आप लोगों को 100 लाइक का टारगेट देते हैं, कम से कम 100 लाइक तो हमारी वीडियो को आप लोग कर ही दीजिएगा। तो चलिए लेकर के चलते हैं हम आपको प्ले स्टोर पर। प्ले स्टोर पर जाने से पहले आप लोगों को एक बात बता दूं, देखिए 30 के सब्सक्राइबर जब हम लोगों के कंप्लीट हो जाएंगे उसके बाद में हम आप लोगों के लिए पर मंथ गिव अवे भी रखा करेंगे। हो सकता है कि उसमें हम किसी व्यक्ति की ई एम आई पे करें एक मंथ की, कुछ भी हो सकता है, आगे मैं वीडियो में बता दूंगा। इसीलिए जितना हो सके videos को शेयर करें और अगर नए आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए ओपन करते हैं प्ले स्टोर को। दोस्तों प्ले स्टोर पर मैं आ चुका हूं। देखिए अगर आप एप्लीकेशन की रेटिंग की बात करेंगे यहाँ पर, तो देखिए एप्लीकेशन को जो रेटिंग मिली हुई है वो 4.2 की रेटिंग मिली हुई है। दोस्तों अगर बात करेंगे इसके रिव्यूज़ की, तो देखिए पहले व्यक्ति ने ही इसके बारे में बता दिया कि एप्लीकेशन क्या है कैसे है। आप लोग देख लीजिएगा, क्लियर कट तरीके से व्यक्ति ने इसके बारे में मतलब ठीक ठाक नहीं बताया है। ठीक दोस्तों, बट गाइज अगर हम बात करते हैं, अ, यहाँ पर एक और रिव्यू की, तो देखिए जो सेकंड रिव्यू है वो भी ठीक ठाक इस व्यक्ति के द्वारा नहीं कहा गया है, मतलब इस एप्लीकेशन के बारे में उस व्यक्ति के द्वारा भी। ठीक, अब गाइज बात कर लेते हैं इस एप्लीकेशन के हम ऑल रिव्यूज़ के बारे में। देखिए अगर आप एप्लीकेशन पर आ रहे हैं, किसी भी एप्लीकेशन पर आ रहे हैं, देखिए आपको यहाँ पर ऑप्शन नज़र आएगा किस चीज़ का, सी ऑल रिव्यूज़ का। तो आपको इस पर क्लिक करना है सी ऑल रिव्यूज़ पर। जैसे आप सी ऑल रिव्यूज़ पर आएंगे तो देखिए आपको यहाँ पर ऑप्शन नज़र आएगा एक क्रिटिकल रिव्यूज़ का। तो देखिए आपको क्रिटिकल रिव्यूज़ में जाना है यहाँ पर, ठीक है। आपको क्रिटिकल रिव्यूज़ में जाकर के देखना है क्या एप्लीकेशन की अच्छी बातें हैं, क्या व्यक्तियों ने इसके बारे में गलत कहा है, क्या सही कहा है, आपको डिटेल में यहाँ पे जानकारी मिल जाएगी। क्योंकि देखिए दोस्तों आपको एप्लीकेशन के क्रिटिकल रिव्यू जरूर चेक करने चाहिए, उससे ही आपको सत्यता के बारे में पता लगेगा। अदरवाइज़ बहुत सी एप्लीकेशन क्या करती हैं, एप्लीकेशन, अ, पेड रिव्यू भी करा देती हैं। इसीलिए आपको ये सुनिश्चित करना होगा कि क्रिटिकल रिव्यू में ही जानकारी सही मिलती है। ठीक है, यहाँ पे देख लीजिएगा काफ़ी लोगों ने इसके बारे में गलत कहा है, आप लोग अपने हिसाब से समझ जाइएगा, क्योंकि देखिए अगर मैं एक एक रिव्यूज़ को यहाँ पे पढ़ना चाहूँगा तो वीडियो काफ़ी मेरे दोस्तों बड़ी हो जाएगी। थोड़ा सा फास्टली इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कराने की कोशिश करते हैं। अब बात कर लेते हैं दोस्तों हम इसके अबाउट सेक्शन के बारे में। आखिर ये अपने अबाउट सेक्शन में क्या क्या सारी बातें कहती है। तो मैंने एप्लीकेशन का जो अबाउट सेक्शन है वो ओपन कर लिया है। देखिए अगर आप स्टार्टिंग में देखेंगे यहाँ पर तो इसने बताया है कि ये आरबीआई रजिस्टर्ड है, लेकिन इसने ये बिल्कुल नहीं बताया है कि ये कौन सी एनबीएफसी से रजिस्टर्ड है। ठीक, पहला लूज पॉइंट यहाँ पर ये है। स्टार्टिंग में बता दिया मैंने आपको। फिर उसके बाद में इसने दावे किए हैं, यहाँ पर इसके दावे हैं ये दो हज़ार रुपये से लेकर के आपको पचास हज़ार रुपये तक का इंस्टेंटली loan प्रदान कराएगी। इंटरेस्ट रेट कितना लेगी आपसे? Thirty five point zero four percent per annum. समय कितना देगी आपको? कम से कम इक्यानवे दिन से लेकर के एक सौ अस्सी दिन, जो कि गलत है, ऐसा कुछ भी नहीं है, ये इतना नहीं देती है। और बाकी इसने देखिए एग्जाम्पल्स दे दे करके भी सारी चीज़ों के बारे में बताया है। अब ये सुनिश्चित आप कीजिएगा क्या ये आपके लिए बेहतर होगी या नहीं होगी, लेकिन जो ये अबाउट सेक्शन में यहाँ पे लिखते हैं वो ये लोग देते नहीं हैं। ठीक, इनको ये तक लिखने में दिक्कत है कि किस एनबीएफसी के द्वारा loan प्रदान कराते हैं, बस लिख दिया आरबीआई रजिस्टर्ड हैं। ये देख लीजिएगा। अब मैं अपने पीछे लगा दूं कि हाँ भाई मैं एक फाइनेंशियल एडवाइज़र हूँ, ठीक, तो मैं हो जाएगा क्या? उसके लिए सारे डॉक्यूमेंटेशन होती है, सारी चीज़ें होती हैं। मैं तो नहीं हूँ भैया फाइनेंशियल एडवाइज़र, मैं तो साफ बोलता हूँ। तो दोस्तों ये यहाँ पर भ्रमित करने वाली बात है। दूसरी बात देखिए, यहाँ पर कोई खास डिटेल नहीं दी है, सिर्फ और सिर्फ कहा है पैन कार्ड aadhar card पर आपको इंस्टेंटली loan प्रदान कराएगी, किसी प्रकार का कोई भी इनकम प्रूफ नहीं चाहिए, आ, मतलब जो फिजिकली जो लेते हैं वो नहीं चाहिए इन लोगों को किसी प्रकार का भी। ठीक, उसके बाद में नाम बस एक मेल आईडी दे दिया कि भैया ये फलाना फलाना हमारी मेल आईडी है, आप इस पर हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हो, और एप्लीकेशन एक ये नोएडा की एप्लीकेशन है, ये सारी चीज़ें मेंशन कर दी हैं। अब दोस्तों आप लोग मुझे बताइए, क्या आप ऐसी एप्लीकेशन से loan लेना चाहेंगे जो कि आपके मान सम्मान को चोट पहुंचाती हों, आपके मान सम्मान को खंडित करती हों? देखिए मैं स्पेसिफिक इस एप्लीकेशन की बात नहीं कर रहा हूँ, जितनी भी ये मोबाइल loan एप्लीकेशन है ये इसी प्रकार की हरकतें करती हैं। देखिए कैसे करती हैं, यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे, आपसे सभी प्रकार की ये लोग डिटेल ले लेते हैं, आपका कैमरा, आपका फ़ोन, आपकी कॉन्टैक्ट लिस्ट। उसके बाद में अगर व्यक्ति एक या दो दिन पैसा देने में असमर्थ हो जाए, उसको डराया जाता है, उसको धमकाया जाता है, उसकी माँ बहनों को गंदी गंदी गाली दी जाती है फ़ोन करके। इस एप्लीकेशन के बारे में बिल्कुल नहीं कहूँगा, लेकिन मेरा काम है अवेयर करना, जागरूक करना। सत्यता मैं आपको हर वीडियो में बता करके चलता हूँ, जिससे कि मेरा व्यूअर पूरे तरीके से जागरूक हो सके, मेरा व्यूअर किसी तरीके से मतलब उसको मतलब मिसगाइडेशन ना मिले, एकदम सही जानकारी मिले। क्योंकि आप एक JAI JANSHAKTI के सब्सक्राइबर हैं, JAI JANSHAKTI के व्यूअर हैं, और JAI JANSHAKTI का कोई भी व्यूअर मिसगाइड ना हो। ठीक, अब गाइस बात कर लेते हैं इसके हम किस चीज़ के बारे में, एप्लीकेशन के नाम के बारे में। देखिए दोस्तों, एप्लीकेशन का नाम instant cash loan online credit loan doctor cash, ठीक है, ये इसने अपना नाम बताया हुआ है यहाँ पर। डाउनलोडर भी देख लीजिएगा आप लोग इसके, मैं देखिए अब मैं क्या ही बोलूँ, हंसी की आती है मुझे इनकी डाउनलोडर फाउनलोडर देख करके भी, ये सारा सिस्टम है। अब गाइज़ अगर आपको ये एप्लीकेशन किसी प्रकार का loan सैंक्शन लेटर देती है तो समझना ये आरबीआई ऑथराइज्ड है। वैसे इसकी मेल आईडी पे आप मेल करके पूछना, और अगर किसी प्रकार का आपको यह एप्लीकेशन कोई भी सर्टिफिकेट नहीं देती है, आपको इसका एक भी रुपया वापस करने की ज़रूरत नहीं है। मैं कह रहा हूँ डंके की चोट पर, मैं पीछे कहने हटने वालों में से नहीं, जो रियलिटी है मैं वो करता हूँ। और भाई देखो, जो अच्छी एप्लीकेशन है, जो आरबीआई ऑथराइज्ड है, उसका पैसा बिल्कुल मत रोकना। ये मेरी हाथ जोड़ करके आपसे निवेदन है, क्योंकि देखिए आपका जो सिविल है पूरे तरीके से ये लोग ख़राब कर देंगे। और जो एप्लीकेशन ये फ्रॉड है, फर्जीवाड़ा है, अगर ये एप्लीकेशन आपको पैसा दे भी देती हैं तो गाइज़ आप इनको वापस ही ना करें, क्या कर लेंगे आपका ये बताइए। आरबीआई अगर इनको ऑथराइज करता तो अच्छी बात है, जब ये आरबीआई से ही ऑथराइज नहीं है तो आपका ये क्या लीगली उखाड़ लेंगे, कुछ नहीं उखाड़ सकते ये लोग। मैं तो ओपनली कहता हूँ। और एक काम और कर लें आप, इसके जो अबाउट सेक्शन है इसकी वीडियो बना लो loan लेने से पहले, ठीक, और वीडियो बनाने के बाद में सारी चीज़ों को कंज्यूमर फोरम में जाके सबमिट कर लो, क्योंकि देखिए यहाँ पे ना भ्रमित सारी चीज़ें लिखी हुई हैं इसने, और कंज्यूमर फोरम में कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 2019 के तहत दोस्तों इनकी वाट लग जाएगी, ये मैं आपको बता दूँ। ये आपको जुर्माना भी देंगी जो इन पे लगाएगा कोर्ट, समझ गए हैं। तो चलिए बस यही आपको बताना था। वीडियो कैसा लगा आप लोग मुझे बताइएगा। अब मुझे बताइए क्या ये ज़ीरो सिविल वालों के लिए शानदार हो सकती है एप्लीकेशन, क्या ये आप लोगों के लिए बेहतरीन हो सकती है, आप लोगों से आपके डेटा को लेगी, ये सारी चीज़ें होंगी, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। Thank you so much. और गिव अवे के लिए आप लोग तैयार रहिएगा, जितना जल्दी से जल्दी हो सके थर्टी के कंप्लीट कराइएगा। Thank you.